नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं डिवाइन मेलोडीज चैनल मैं हूँ आपके साथ सारी का जैसा कि हम सभी जानते हैं फिल्म पदमावती आज कल काफी सुर्खियों में है और अब रानी पदमावती को लेकर एक और फिल्म बनने जा रही है इसे सिलसले में आज हमारे साथ स्टूडियो में है प्रोड्यूसर अशोक शेकर जी, जुगराज जैन जी और डिरेक्टर अशोक बिंदल जी तो सबसे पहले आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में हमने सुना है कि आप पदमावती को लेकर एक फिल्म बनाने जा रहे हैं जो अल्रेडी बन चुकी है और काफी सुर्कियों में है हम बनाने जा रहे है और हमारे डिरेक्टर साब इस बारे में डिटेल में बताएंगे पदमावती जो हम बनाने जा रहे हैं, ये एक असल कहानी जो है, उस पे हम पदमावती बनाने जा रहे हैं, ये कलपना से परे है, ये सची कहानी जो है, उस पे हम लोग इस फिल्म को बनाने जा रहे हैं, इसमें कहीं से भी हमने कोई कलपनिक चीज का इस्तमाल नहीं करना है, अब इस फिल्म के टाइटल के बारे में हमारे दर्शकों को बताएं इस फिल्म का टाइटल हमें रखा है मैं हूँ महरानी पदमावती हिंदी में और राजस्थानी में है हमारी महरानी पदमावती इस film को आप हिंदी और राजस्थानी दो भाशाओं में बनाने वाले हैं तो आखर इस movie को दो भाशाओं में हैं आप क्यों बना रहे हैं अब हम इस film के star cast के बारे में आप से जानना चाहेंगे कि आखर कौन-कौन से चहरे इस movie का हिस्सा बनने वाले हैं चलिए ये तो बहुत अच्छी बात है कि इस मूवी की जरीए आप नए चेहरों को चांस देंगे उन्हें भी अपनी हुनर दिखाने का मौका मिलेगा अब हम आपसे जाना चाहेंगे कि इस फिल्म को आप कौन कौन सी लोकेशन पर शूट करने वाले हैं और कब से शूट करने वाले हैं यह हम लोग जैपूर के पहले से एक्चुल लोकेशन पर शूट करने वाले हैं कौन सी तारीख में करने वाले हैं इस फिल्म को बनाने का आइडिया आखिर आपके दिमाग में आया कैसे? इस फिल्म को बनाने के पीछे आखिर क्या मकसद है? इस फिल्म को बनाने के पीछे आखिर क्या मकसद है? कि एक सची चीज सामने आया हमारा इतिहास को हम क्या करते हैं कई बार हम छेड़ देते हैं तो एक तो यह कारण है कि सची चीज सामने आये सची बात सामने आये लोगों को सच्चाई का पता चले इसलिए हमने इस फिल्म को बनाने का बिला उठाया और दूसरा ऐसा कोई खास हमने कुछ सोचा नहीं बस हमने एक दिवानगी के साथ शुरू कर दिया कि हमने बनानी है और एक सची कहानी पर फिल्म बनानी है इस फिल्म को बनाने में किन-किन लोगों ने आपका सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया? इस फिल्म को बनाने में कौन-कौन से लोग आपका सपोर्ट कर रहे हैं? इस फिल्म को लेकर आपकी क्या राय है? आप क्या कहना चाहेंगे? इस फिल्म को बनेंगी तो इसके गीत भी ऐसी होंगे और हम सब लोग को इसमें बनावटी नहीं है अशोग शेकर जी का जो चुनाव है इनका इन्तखाब है वह हमें पता है कि यह चुन-चुन के रखते हैं इसलिए इन्होंने हमें चुना है इनके जो साथ हमारे जुग्राल जुग्राल साहब जो चुना है हमें डिर्क्टर साहब ने भी तो हम चाहेंगे कि इसके गीत सुपर दूपर हिट हों क्योंकि मुझे तो हिट होने की आदत है मेरे सारे गीत हैं मैं चाहूँगा कि मेरी कोशिशें रंग लाएं और मैं अशोग जी डिर्क्टर साहब जब भी हम कुछ नई चीज करते हैं तो उसे लेकर बहुत जादा एक्साइटमेंट होती है हमारे मन में तो आपकी टीम में इस मूवी को लेकि क्या एक्साइटमेंट है बहुत बहुत जारा एक्साइटमेंट है हम लोगों की नीन दूड़ी भी है पिछले दस दिन से हम लोग मुश्किल से दो दो गंटे सो रहे है क्योंकि वार फुटिंग पर काम चल रहा है डिरेक्टर साथ तो पढ़ पढ़ के और रेफरेंसिस देख देख के पागल हो है और मुझे लगता कि जब तक यह फिल्म चलती रहे की फिल्म होती रहे की तब तक रिसर्च मेरा खतम होने वाना है हम दस राइटर लगा के रखे हैं हमने जो सिर्फ यह काम कर रहे हैं बैठे वे रोज कुछ ने कुछ लाके हमको बताते रहते हैं तो यह तो चलता रहे हैं मतबए यह बहुत बड़ा युद्ध है और बस इश्वर से कामना है कि इस युद्ध में हमारी जीत हो हम भी यही चाहेंगे हमारे पूरी टीम यह चाहेंगे डिवाइन मेलोडीस के आपकी युद्ध में जीत हो अच्छा क्या लगता है आपको दर्शक इस फिल्म को कितना पतन करेंगे बहुत करेंगे हर आदमी जानना चाहेगा कि पद्मावती की रियल स्टोरी कि है हर किसी को जानना है तो मुझे पूरा यकीन है कि लोग एक बार रियल पद्मावती देख में ज़रूर आएंगे हम कर रहे हैं एक अच्छा प्रियास हम कर रहे हैं और हम चाहेंगे कि एक बार हमारी भी फिल्म आके देखो और हमें आप ही रेट करो कि हम क्या करें क्या कर सकते हैं हमने क्या किया मतब हमने हमें जो भी शाबाशी मिलनी है या गालिया मिलनी है आप से मिलनी है आप आओ और इस फिल्म को देखो, अच्छा लगे तो सराओ, नहीं अच्छा लगे, तो हमें हमारी कमियाँ बताओ. यह फिल्म बनाने में मेरे दोस्त जुगराल जी का बहुत बड़ा हात है, इनका बहुत बड़ा सपोर्ट है, इनको मुझे ब्लाइंड फेथ है, इन्हों नहीं मुझे पूरी लिवर्टी दिये कि भई, मैं साथ में हो, तुम खड़र हो. बिना पैसे के तो कुछ नहीं होता है, सबसे बड़ी बात है, सबसे बड़ा पिलर जो है, यह हमारे महादेव है, बस जो सही चीज है, सही चीज दिखनी भी चाहिए और दिखानी भी चाहिए, जिसे लोगों को मानों पड़ा है के यह अखिकत क्या है. ुम जो कि बातु कर दो है है, कि एक एक दर दो विए सही जो बंप है क्यां है कि रो सजी महात्व सबसे हैं हूब है।